रेडियम सिटी के सुविचार भी सुन लीजिये वीडियो वारल हुआ तो SP सिटी सफाई देने सामने आए उनका कहना है कि जो कुछ कहा वो स्वाभाविक प्रतिक्रिया थी उनके बचाओ में ADG भी सामने आ गए कि वहाँ पर कुछ ओड़के उत पास करने के चक्करने तो जिन बवाल चला एक जर्खों के लिए कहा गया कि ये गली क्योंकि उसी गली से आये थे तो वह गली हमने याद किया कि इस तरीक्य का मांचनी तट इसमें रहते हैं पुलिस के आला अधिकारी अपने कुन्बे का बचाव कर रहे हैं, लेकिन इस पर सियासत कर्म हो गई है। प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया भारत का सम्विधान किसी भी नागरिक के साथ इस भाशा के प्रयोग की इजाज़त नहीं देता है। और जब आप एहम पत पर बैठे अधिकारी हैं, तब तो जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। भाज़पा ने संस्ताओं में इस कदर साम्प्रदाइक जहर घोला है कि आज अफसरों को सम्विधान की कसम की कोई कदर नहीं है। लेकिन ऐसे लोग भी कम नहीं जो पुलिस वालों के साथ खड़े हैं। इन्ही में पूर्व केंद्रिय मंत्री और बीजेपी नेता उमा भारती भी शामिल हैं। उनका ट्वीट देखिए। मेरट के S.P.C.T. अकिलेश नाराइंड सिंग का पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे, पुलिस को मा बहनों की गालियां दे रहे, पत्थर भेक रहे, आगजनी कर रहे, दंगाईयों से यह कहना कि तुम पाकिस्तान चले जाओ, एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी इसको राजनितिक मुद्दा बनाते समय यह मानविय पक्ष भूल रहे हैं कि पुलिस वालों के भी परिवार होते हैं, तथा देश भक्ती का जज़बा उनमें प्रबल होता है, ऐसे में इसको राजनितिक मुद्दा बनाना इन दोन से हालात और नहीं बिगडेंगे